और इसको आप ऐसे एडजस्ट भी कर सकते हैं दोस्तों। एडजस्ट करने के चक्कर में आप देख सकते हैं निकल चुका है। Welcome back to the channel guys, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों मेरे लेफ्ट साइड है गोरिल्ला का ट्राइपॉड और राइट साइड है ऑक्टोपस का ट्राइपॉड। तो अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इन दोनों में से बेस्ट ट्राइपॉड कौन सा है। ये गोरिल्ला का ट्राइपॉड रहा और ये ऑक्टोपस का ट्राइपॉड रहा। इसको मैंने अमेजन से परचेज किया और इसको मैंने मीशो से परचेज किया। यह डिजिटेक का ट्राइपॉड दोस्तों और इसका मॉडल है D T R two sixty G T, ठीक है। और ये ऑक्टोपस का एक नॉर्मल ट्राइपॉड है, कोई ब्रांड नहीं, कोई कंपनी नहीं, बिना देखे मैंने ऑर्डर कर दिया था। तो ये भी vlogging tripod है दोस्तों और ये भी vlogging tripod ही है, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों में बेस्ट कौन सा है, और अगर आप व्लॉगिंग करते हैं, व्लॉग बनाते हैं, डेली लाइफ व्लॉग बनाते हैं, ट्रैवल व्लॉग बनाते हैं, तो इन दोनों में से आपके लिए बेस्ट कौन सा है, इसके बारे में पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। उससे पहले जान लीजिए, मेरा नाम है विकास और बिना कोई टाइम पास आप देख रहे हैं Tech helper vikash. तो चलिए बिना कोई टाइम पास, बिना कोई बकवास वीडियो शुरू करते हैं। हाँ, तो बात करें अगर ये gorilla tripod की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कुछ इस टाइप का लुक है दोस्तों, कुछ इस टाइप का लेग्स है इसका, और इसको आप जैसे चाहें वैसे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर इस ट्राइपॉड के बारे में बताऊं तो इसके साथ मुझे एक ब्लूटूथ का रिमोट भी मिला था, जिससे मैं अपने फ़ोन से कनेक्ट करके और वीडियो को रिकॉर्ड कर सकता था और स्टॉप भी कर सकता था, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों मुझे कुछ इस टाइप का माउंट मिला है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और ऊपर यहाँ पे माइक लगाने के लिए भी दिया हुआ है, या तो फिर मैं लो लाइट में यहाँ पे एक छोटा सा लाइट आता है उसको भी लगा के उसके ऊपर माइक लगा सकता हूँ और लो लाइट में भी अच्छा व्लॉगिंग कर सकता हूँ। और प्लस में इसके साथ एक ब्लूटूथ रिमोट मिला था छोटा सा। और अदर अगर आप ट्राइपॉड लेते चाहे ये वाला लें ऑक्टोपस का, चाहे ये वाला लें गोरिल्ला का, उसके साथ कुछ इस टाइप का मिलता है। तो इस माउंट वाले से आप दूर रहिएगा दोस्तों। जिस भी ट्राइपॉड में आपको ये वाला माउंट मिलता है तो वो ट्राइपॉड आप इग्नोर ही कीजिएगा, कुछ इस टाइप का माउंट वाला परचेज कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप शॉटगन माइक लगा सकते हैं इसको ऐसे, ठीक है। दोनों में आप लगा सकते हैं, चाहे इसमें लगाएं चाहे इसमें लगाएं। तो ये वाला जो माउंट होता है इसकी क्वालिटी तो मजबूत होती है, लेकिन इसमें सेफ नहीं होता है फ़ोन, ठीक है। फ़ोन इस होल्डर से गिर सकता है लेकिन इससे नहीं गिरेगा। प्लस इसमें आप माइक भी लगा सकते हैं और इसको आप ऐसे एडजस्ट भी कर सकते हैं दोस्तों। एडजस्ट करने के चक्कर में आप देख सकते हैं निकल चुका है। इसको मैं एक साल प्लस से यूज कर रहा हूं दोस्तों। और इस ट्राइपॉड की अगर बात करूं तो यहाँ पे ये वाला इसका लेग्स जो है वो निकल जाता है, ठीक है। ये डिजिटेक का है दोस्तों, इसका लेग्स जो है निकल जाता है, इसको एडजस्ट करने में टाइम लगता है अच्छा से सेट करने में। ये रहा octopus tripod दोस्तों, इसका लेग्स कुछ इस टाइप का है, इसको आप जैसे चाहें बेंड कर सकते हैं और ये काफ़ी मजबूत है, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑक्टोपस के जैसा हो चुका है, तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। अगर इससे मैं किसी को एक बार मार दूँ ऐसे तो वो रो जाएगा, ठीक है। इसको अगर ऐसे करके मार दूं किसी को तो रो जाएगा। इसकी क्वालिटी काफ़ी मजबूत है, स्ट्रॉन्ग है। और ये वाला जो चीज़ है ना दोस्तों, ये कभी नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें गोल गोल टाइप का दिया हुआ है, बबल टाइप का, राउंड टाइप का, तो कुछ इस टाइप का ये है दोस्तों। और ये जो है ये रबर टाइप का है, ठीक है। तो ये काफ़ी मजबूत है दोस्तों।
और इसको आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, जहाँ पे चाहें लगा सकते हैं, वैसे इसको भी लगा सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा छोटा है, ये तेरह सेंटीमीटर का है दोस्तों और ये इससे थोड़ा ज़्यादा लंबा है, ठीक है। इसको आप ऐसे करके यूज कर सकते हैं। तो अगर मैं दोनों में से बेस्ट कौन सा है ये बताऊं और आपको कौन सा लेना चाहिए ये बताऊं, तो मैं आपको ये वाला सजेस्ट करूंगा, ऑक्टोपस का ट्राइपॉड, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है, वैसे देखने में तो ये भी अच्छा लगता है। आप इसको परचेज करें तो काफ़ी ज़्यादा महंगा वाला आप परचेज कीजिएगा तो ये ठीक रहेगा। वैसे आप नॉर्मल लेते हैं ये गोरिल्ला का ट्राइपॉड ठीक नहीं रहेगा दोस्तों। और ये ऑक्टोपस का ट्राइपॉड अगर आप लेते हैं तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है आपको, अच्छे से इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, इसको एडजस्ट करने में आपको टाइम भी नहीं लगेगा। हाँ, अगर ये एक बार टेढ़ा हो गया तो इसको एडजस्ट करने में आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा अपने हिसाब से। आप व्लॉगिंग करते हैं, जैसे आप कंफर्ट फील करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे करने में आपको टाइम लग जाएगा और इसका लेग्स जो है दोस्तों वो निकल जाता है, तो मुझे ये पसंद नहीं आया। और हाँ, ये गंदा भी हो जाता है दोस्तों टाइम होने के साथ साथ, यहाँ पे बहुत सारे गंदा टाइप का आपको देखने को मिल जाता है, जो वाइट वाइट है इसमें पता नहीं क्या क्या हो जाता है, तो थोड़ा गंदा लगने लगता है देखने में, और साफ़ करने से भी ये साफ़ नहीं होता है दोस्तों। तो इसमें कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम है, बट इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसको भी आप जैसे चाहें यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसे वैसे राउंड जैसे करना चाहे कर सकते हैं और उसको भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस टाइप का दोनों में फीचर्स है दोस्तों। तो मैं आप लोगों को ऑक्टोपस का ट्राइपॉड सजेस्ट करूंगा, ये ट्राइपॉड इस ट्राइपॉड से काफ़ी बेस्ट है, ठीक है। तो जब भी आप लोगों को गोरिल्ला ट्राइपॉड और octopus tripod को चूज करना हो तो हमेशा आप octopus tripod को चूज करें। और इसके बीच में एक और आता है, सेल्फी स्टिक आता है, मोनोपोड आता है, तो उसका भी अनबॉक्सिंग मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, उसका भी कंपैरिजन मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। और हाँ, वैसे मैंने आप लोगों को एक अच्छा vlogging setup करके दिखाया है, कैसे आप अच्छा व्लॉग कर सकते हैं वो भी बताया है। तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं या फिर मेरे चैनल चेक कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में प्रेस कर दीजिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।